नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आपको एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूं जिससे आप अपने मोबाइल से ही यह पता कर सकते हैं कि आपके नाम से कितने सिम कार्ड चालू या active है तथा उसका नंबर क्या है। तो दोस्तों, है ना कमाल की बात। आगे वीडियो काफ़ी मज़ेदार होने वाली है, बिना स्किप किए वीडियो को पूरी देखें और इस मज़ेदार ट्रिक को आजमा के आप भी यह ज़रूर पता कर लें कि आपके खुद के नाम से कितने सिम कार्ड निकल चुके हैं और क्या आप उन नंबरों का उपयोग कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। आइए बिना देर किए चलते हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर और जानते हैं आगे की प्रक्रिया को लाइव। मगर इससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और नोटिफिकेशन बटन को ऑन करना नहीं भूलें ताकि हमारी नई नई महत्वपूर्ण वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो इसके लिए आपको अपने मोबाइल के ब्राउज़र में ये वाली वेबसाइट tapcof dot Sanchar Saathi dot G O V dot in की वेबसाइट पे आना है, जो कि भारत सरकार के संचार मंत्रालय की दूरसंचार विभाग द्वारा इसे बनाया गया है, जिसका इंटरफेस कुछ इस तरह का है। इसमें आपको थोड़ा स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है और यहाँ पे आपको mobile number डालने का ऑप्शन मिलेगा। इसमें आपको अपना वह mobile number डालना है जिस Sim Card को आप अपने आधार कार्ड से निकाले हैं और आपको कंफर्म पता है कि यह नंबर आप ही के नाम से है, क्योंकि यहाँ पे आप जो mobile number डालिएगा वह नंबर जिस भी व्यक्ति के आधार कार्ड से चालू किया गया होगा उसी के आधार कार्ड से अन्य कौन-कौन सी कंपनियों के Sim Card चालू है उसका डिटेल आपको इस वेबसाइट पर दिखाई देगा। तो इसमें आपको अपना 10 अंकों का मौजूदा mobile number डालना है और उसके नीचे आए ये वाली कैप्चा को आप यहाँ पे सही से डाल लें और वैलिडेट कैप्चा पर क्लिक करना है, जिससे आपके इसी नंबर पे एक ओटीपी आएगी। इसे ओके करें और यहाँ पे अपने मोबाइल में आए वन टाइम पासवर्ड यानी कि ओटीपी को डालें और फिर लॉगिन बटन पर क्लिक करें, जिससे आप इस वेबसाइट पर लॉगिन हो जाएंगे। और यहाँ पे आपके नाम से कुल कितने Sim Card निकाले गए हैं इसकी पूरी डिटेल आप यहाँ से देख सकते हैं। यहाँ पे आपके नाम से निकाले गए Sim Card के शुरू के दो और अंत के चार नंबर दिखाई देगा, जिसे देखकर आप आसानी से यह जान सकते हैं कि आपके नाम से कौन-कौन से Sim Card और कितने Sim Card निकाले गए हैं और आपके नाम से कितने Sim Card चालू हुआ है उसकी संख्या आप यहाँ से भी देख सकते हैं। तो कैसा लगा आपको यह वीडियो, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए तथा इसे अपने दोस्तों या रिश्तेदारों में शेयर ज़रूर करें। और अगर आपको वीडियो पसंद आया और उपयोगी लगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और नोटिफिकेशन बटन को ऑन करना नहीं भूलें ताकि हमारी और भी महत्वपूर्ण नई नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। जल्द ही मिलते हैं एक नई वीडियो में। खुश रहें और जीवन का आनंद लें।